Hello everyone, very welcome to our channel competitive classes and this is Satyam Parmar. Friends, आज के अपने इस PYQ वाले सेशन में अपन लोग देख रहे थे जो पेपर होता है आप लोगों का सीटेट का पेपर सेकंड सोशल साइंस का, उसको डिस्कशन करेंगे और ये आपका कंप्लीट डिटेल में रहेगा। और टोटल इसमें जो क्वेश्चंस होते हैं साठ होते हैं, सभी क्वेश्चंस के यहाँ पे आंसर अपन डिटेल में देखने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए एंड अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं। इससे पहले अपन लोगों ने कुछ पेपर सॉल्व किए हुए हैं तो वो आप चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। पहला पढ़िए, यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है ये कि गुप्त काल के प्रथम कुलिक शब्द का अर्थ पूछा गया है यहाँ पे। तो प्रथम कुलिक शब्द का अर्थ क्या होता है? मुख्य न्यायिक अधिकारी होता है, मुख्य बैंकर होता है, या फिर मुख्य व्यापारी होता है, या मुख्य शिल्पकार होता है। तो जो गुप्त काल का प्रथम कुलिक होता था उसका मतलब होता है मुख्य शिल्पकार, ठीक है। डी ऑप्शन यहाँ पे आप लोगों का ये करेक्ट हो जाएगा, तो यहाँ पे डी ऑप्शन लगा लेंगे। व्याख्या अगर पढ़ना चाहे तो आप पढ़ लीजिए कि जो गुप्त काल है उसमें प्रथम कुल जो कुलिक शब्द होता है उसका अर्थ यहाँ पे मुख्य शिल्पकार होता है। मुख्य न्यायिक अधिकारी को महादंड नायक कहा जाता है और जो मुख्य व्यापारी है उसको सार्थवाह कहा जाता है। और जो गुप्त वंश है उसका प्रथम महान शासक अगर पूछा जाए तो वो चंद्रगुप्त प्रथम हो जाएगा, ठीक है। इतना आप गुप्त वंश के बारे में याद रखेंगे। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे कि वो भुर्ज या फिर वर्ज छाल कहाँ पर पाई जाती है जिस पर ऋग्वेद की वैदिक प्रथाएं जो प्रार्थनाएं सूक्त लिखी गई हैं, कहाँ पे मिलती है ये? कश्मीर में, बंगाल में, महाराष्ट्र में या फिर बिहार में। तो ये जो भुर्ज है, भुर्ज क्या है? एक पेड़ की छाल होती है, मतलब जो पेड़ होता है उसके अपन लोग ऊपर की खाल निकाल लें तो वही होती है ये। ये कहाँ पे पाई जाती है? तो ये मिलेगी आप लोगों को जब आप चले जाएंगे कश्मीर, तो कश्मीर में ये वाली छाल मिल जाएगी, ठीक है। व्याख्या पढ़ लीजिए, कश्मीर में पाई जाती है और वैदिक प्रार्थना यानी कि सूक्त इस पर लिखी गई है, ये भी याद रखेंगे। लगभग डेढ़ सौ वर्ष पहले ऋग्वेद के सबसे पहली बार छापने के लिए ये जो भुज का जो वृक्ष था इसकी ही छाल का उपयोग किया गया था और यह पांडुलिपि पुणे महाराष्ट्र पुस्तकालय में सुरक्षित की गई है। ऋग्वेद, ऋग्वेद में एक हजार से ज्यादा क्या है सूक्त है, प्रार्थना है, जिनको कि कहा जाता है सूक्त, ठीक है। तो सूक्त क्या होते हैं? एक प्रार्थना टाइप में लिखी गई है ऋग्वेद में, तो उन्हीं को सूक्त कहा गया है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सी तमिल कृति हमें आम पुरुषों और महिलाओं के जीवन के बारे में सूचित करती है? कौन सी करती है यहाँ पे? सिलप्पादिकरम हो जाएगी, बलैयापति हो जाएगी, मणिमेकलई हो जाएगी या फिर पेरिया पूर्णम हो जाएगी। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा? ये पुरुष और महिलाओं के बाद जीवन के बारे में बता रहा है ये, तो यहाँ पे हो जाएगा पेरियार पूरम हो जाएगा, यानी कि डी ऑप्शन फिर से करेक्ट हो जाएगा। व्याख्या देख लीजिए इसकी।
बारह जो बारहवीं शताब्दी थी तमिल कृति पेरिया पूर्णम, इसमें क्या किया गया था, जो आम महिलाएँ हैं, पुरुष हैं, इनके जीवन के बारे में धारणा लिखी गई थी, उनको सूचित किया करता था। और जो सिलप्पादिकारम है, इनको तमिल साहित्य के प्रथम महाकाव्य के रूप में जाना जाता है, तो ये भी आप याद रखेंगे सिलप्पादिकारम के बारे में। और इस महाकाव्य की रचना इलांगो अदिगल ने की थी। किसने की थी इसकी रचना? इलांगो आदिगल ने। बलैयापति जो संगमकालीन प्रसिद्ध महाकाव्य रहे थे, इनका तमिल साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान भी रहा था। और जो मणिमेकलई तीस छंदों का महाकाव्य है और इसके रचनाकार चितलाई चतनार हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे फोर्थ नंबर है ये क्वेश्चन। यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन मेल नहीं खाता है। तो यहाँ पे जो खजुराहो है ये बोल रहा है कि चंदेलों ने बनवाया है। आगे ये कह रहा है कि ऐहोल है, ऐहोल जो अभिलेख है ये चालुक्यों का है। कांचीपुरम जो है ये पल्लवों का है और जो महाबलीपुरम है ये चोल है। तो यहाँ पे जो महाबलीपुरम बता रहा है ये चोलों का है, तो चोलों का ना होकर के ये किसका है, पल्लव का है। ठीक है, बाकी के सभी सुमेलित हैं, डी आपको सुमेलित नहीं था तो डी ही ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, गलत इसमें पूछा गया था। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे ये फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, कथनों को पढ़िए। तवारीख है उनको सुनिश्चित व्यक्तियों द्वारा उर्दू में लिखा गया था। दूसरा यह कह रहा है कि जो तवारीख है, तवारीख के लेखक नगरों में रहते थे। ठीक है, तीसरा यह कह रहा है कि वे प्राय अपने इतिहास सुल्तानों के लिए उनसे ढेर सारे पुरस्कार पाने की आशा में लिखा करते थे। तो ठीक है, ये तवारीखों के बारे में कहा गया है। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि जो तवारीख थे ये लेखक नगरों में रहते थे, ये बात बिल्कुल उनकी सही कही गई है। तवारीख जो थे सुशिक्षित व्यक्तियों के द्वारा उर्दू में लिखा गया था, इसको हटा दीजिए। बाकी का प्राय अपने इतिहास सुल्तानों के लिए उनसे ढेर सारे पुरस्कार पाने की आशा में लिखा करते थे, ये भी आप लोगों का क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। दूसरा और तीसरा यहाँ पर सही है, तो यानी कि ये बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पढ़ लीजिए इसकी व्याख्या। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। और ये जो तवारीख थे किस भाषा में लिखते थे, फारसी भाषा में लिखते थे, ना कि उर्दू भाषा में। आगे बढ़िए, निम्नलिखित में से कौन सी रचना सूरदास द्वारा संकलित नहीं है? सूरसागर, सूरसावली, साहित्य रत्ना या फिर साहित्य लहरी। तो जो साहित्य रत्ना है ये सूरसागर के द्वारा नहीं लिखी गई है। बाकी की जो सूरसागर है, सूर सूरसावली है, साहित्य लहरी है, ये तीनों ही रचना है सूरसा जो सूरदास है इनके द्वारा लिखी गई हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए।
निम्नलिखित में से कथनों पर फिर से विचार करना है, उनको फिर से सही विकल्प को अपन लोगों को चुनना है। तो पहला विकल्प पढ़िए यहाँ पे, अठारहवीं शताब्दी के दौरान जो मुगल साम्राज्य है धीरे धीरे कई स्वतंत्र क्षेत्रीय राज्यों में बिखर गया। आगे कह रहा है कि मुगल सम्राटों की सत्ता के पतन के साथ कई प्रांतों के सूबेदार और बड़े जमींदारों ने भारतीय उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों में अपनी शक्ति और प्रबल कर ली। तो यहाँ पे इनका कारण पूछा गया है कि क्यों वो क्षेत्रीय और राज्यों में बिखर गया था। कारण उनका यही था कि जो मुगल सम्राट थे उनकी सत्ता का जो पतन हुआ उसके साथ में कई प्रांत के सूबेदार और जो बड़े जमींदार थे उन्होंने भारतीय उपमहाद्वीप के कई सारे हिस्सों में अपनी शक्तियों का बंटवारा कर लिया और वहां पे अपनी शक्ति जो थी उनको सुदृढ़ कर लिया। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका सही हो जाएगा ए। ए और आर दोनों सही है, साथ में इनकी व्याख्या भी कर रहा है, तो इसीलिए आप लोगों का ए ऑप्शन सही है। आगे बढ़िए, किस क्षेत्र में भूस्वामियों को बेल्लार कहा जाता था? बेल्लार कहाँ पे कहा जाता था? महाराष्ट्र में, तमिल में, पंजाब में या फिर बंगाल में? तो जो बेल्लार है ये भूस्वामियों को कहा जाता था, एक तो ये याद रखिएगा आप। और कहाँ पे कहा जाता था ये? तमिल क्षेत्र में बेल्लार कहा जाता था। ठीक है, और भी इसके बारे में देख लीजिए कि जो दास सहित भूमिहीन मजदूर थे उनको कदैसियार और अधिमई के नाम से जाना जाता था। ठीक है, ये दोनों नाम भी याद रखिएगा, पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट नाम है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है ये, सही उत्तरों का अपन लोगों को चयन करना है। ए में कह रहा है ये कि राजा राम मोहन राय जैसे लोगों को सुधारक इसलिए कहा जाता है क्योंकि वे मानते थे कि समाज में परिवर्तन लाना और अन्यायपूर्ण तौर तरीकों से छुटकारा पाना जरूरी है। दूसरा इसमें कह रहा है कि सुधारकों का विचार था कि वे इस तरह के परिवर्तन लाने के लिए लोगों को इस बात के लिए प्रेरित किया जाना चाहिए कि वे पुराने व्यवहार को छोड़कर जीवन में नया ढंग अपनाने के लिए तैयार रहें। तो यहाँ पे आप लोगों का ए और बी दोनों ही सही है। राजा राम मोहन राय के बारे में दोनों बातें ये सही कही गई हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन आप लोगों का सी सही होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाइए। पूरब मद्रास चेन्नई में स्थापित वेद समाज प्रेरित था किससे? प्रार्थना समाज द्वारा, आर्य समाज द्वारा, ब्रह्म समाज द्वारा या फिर युवा बंगाल आंदोलन के द्वारा। पूरब में पूछा गया है चेन्नई में, तो यहाँ पे आप लोगों का ऑप्शन जो सही होगा वो ब्रह्म समाज का हो जाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, देख लीजिए इसके बारे में। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने की थी। कब की थी? 1828 में की थी। भारतीय समाज में जो कुरीतियां चल रही थी उनको दूर करने के लिए इसकी स्थापना की गई थी। आगे प्रार्थना समाज है, इसकी स्थापना अठारह सौ सड़सठ में की थी। आत्माराम पांडुरंग थे, इनके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। आर्य समाज जो था एक हिंदू सुधार आंदोलन से संबंधित था और इनकी स्थापना की थी दयानंद सरस्वती ने अठारह में, ठीक है। युवा बंगाल आंदोलन 1826 में इसका शुभारंभ किया गया था और किसने किया था ये? हेनरी पिपिन डेरोजियो के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया था। डेरोजियो को आधुनिक भारत का प्रथम राष्ट्रकवि भी माना जाता है, ठीक है। याद रखेंगे डेरोजियो के बारे में। आगे बढ़िए, फिर से अपन लोगों को कथन को पढ़ना है और सही आंसर को यहाँ पे बताना है कि ईवी रामास्वामी नायकर और पेरियार मनु संहिता भगवत गीता और रामायण ग्रंथ इन जैसे ग्रंथों के आलोचक रहे थे। दूसरा कह रहा है कि पेरियार ने देखा कि ग्रंथ निम्न जातियों के ऊपर उच्च जातियों और महिलाओं के ऊपर पुरुषों का वर्चस्व स्थापित करने के लिए उपयोग में लाए जाते हैं। इसीलिए तो इन्होंने क्या किया था, इसकी आलोचना की थी, क्योंकि उन्होंने जो महिलाएँ थी और जो निम्न जाति के लोग थे उनको नीचे रखा था और पुरुषों का वर्चस्व में दिखाया गया था। तो यहाँ पे ए और आर दोनों सही हो जाएगा, साथ में व्याख्या भी इनकी सही हो रही है, तो ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, किस गवर्नर जनरल ने घोषणा की थी कि बहादुर शाह जफर अंतिम मुगल राजा होंगे? किसने कहा था ये? कैनिंग ने, हार्डिंग ने, डलहौजी ने या फिर एल्गिन ने? तो ये जो कहा गया था कैनिंग के द्वारा कहा गया था, यानी कि ए ऑप्शन यहाँ पे आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। और भी देख लीजिए इनके बारे में। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ, विद्रोह में भाग लेने के कारण अंग्रेजों के द्वारा बहादुर शाह जफर को बंदी बनाकर कहाँ पे भेज दिया गया था? रंगून भेज दिया गया था। ये आपका पूछा जा सकता है स्टेटमेंट में, ठीक है। डलहौजी, डलहौजी से संबंधित है व्यवगत के सिद्धांत, इन्होंने आरंभ किया था इसका। और हर्डिंग थे, हर्डिंग को नरबली एवं नरबली प्रथा प्रतिबंध इन्होंने लगाया था। और जो एल्गिन है, एल्गिन को बाहसी आंदोलन का दमन किया गया था एल्गिन के द्वारा, ठीक है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, निम्नलिखित में से किस भाषा में केसरी अखबार छपता था? कौन सी भाषा में छपा था ये? अंग्रेजी में, मराठी में, बांग्ला में या फिर उर्दू में? तो जो केसरी अखबार छपा गया था वो छपाया था मराठी भाषा में। किसके द्वारा छपा था ये? तो ये प्रकाशन हुआ था बंबई से बाल गंगाधर तिलक के द्वारा, ठीक है। ये भी आप याद रख लेंगे। आगे बढ़िए, निम्नलिखित में से किस एक्ट से भारतीय संविधान द्वारा काफी संख्या में प्रावधान किए गए थे? कौन से एक्ट से किए गए थे? 1909 का जो चार्टर एक्ट आया था, उन्नीस सौ इक्यानवे का, 1935 का या फिर जो भारतीय स्वाधीनता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस का आ गया था। तो काफी संख्या में जो प्रावधान लिए गए हैं वो लिए गए हैं 1935 के एक्ट से, ठीक है। अगर आप लोगों ने थोड़ा सा संविधान उठा करके देखा होगा तो वहां पर नीचे लिखा होता है कि इस अधिनियम के द्वारा, तो उसमें ज्यादा से ज्यादा आप लोगों को 1935 मिलेगा। फिर उसके बाद में कई सारे संशोधन मिलेंगे, जैसे कि बयालीसवां संशोधन उसमें बहुत ज्यादा मिलता है।
आगे पढ़िए, इसके बारे में जान लीजिए। 1935 एक्ट से भारतीय संविधान द्वारा काफ़ी संख्या में प्रावधान लिए गए हैं। यह एक क्या है? विस्तृत दस्तावेज़ था, जिसमें 321 तो अनुच्छेद थे और 10 अनुसूचियाँ थी। इसे प्रस्तावना कर आरंभ किया गया था। प्रस्तावना का इसमें अभाव था और इस अधिनियम के द्वारा अखिल भारतीय संघ की स्थापना का प्रावधान भी किया गया था। ये जो अधिनियम है, इसके तहत वर्ष उन्नीस में एक संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी। ये पूछा जा सकता है, स्टेटमेंट टाइप के ही क्वेश्चन बनते हैं इस तरीके से। और इसी अधिनियम के द्वारा बर्मा को ब्रिटिश भारत से पृथक कर दिया गया, यानी कि जो बर्मा है आज का म्यांमार, उसको अपने भारत से क्या कर दिया गया, अलग कर दिया गया था। और दो नए प्रांत बने, सिंध और उड़ीसा। कौन कौन से बने थे यहाँ पे? सिंध और जो उड़ीसा थे, दो नए प्रांत बन चुके थे। 1909 के एक्ट के बारे में भी जान लीजिए। इसी को मार्ले मिंटो सुधार भी कहा जाता है। ये नाम भी आप याद रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। इस अधिनियम के द्वारा मुसलमानों के लिए सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व द्वारा पृथक निर्वाचन क्षेत्रों की स्थापना की गई थी, यानी कि अलग से जो मतदान होता है, निर्वाचन क्षेत्र होता है, उनकी स्थापना यहाँ पर की गई। भारतीय स्वाधीनता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के बारे में भी जान लीजिए। ये जो अधिनियम है, इसके तहत भारत का विभाजन किया गया। दो स्वतंत्र अधिराज्य बनाए गए, भारत और पाकिस्तान। ठीक है, इसकी स्थापना की गई और इस अधिनियम के अंतर्गत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय रियासतों पर ब्रिटिश संप्रभुता की समाप्ति की भी घोषणा की गई थी। ठीक है, ये आप याद रखिएगा, इन अधिनियम के बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे बढ़िए, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ग्रह दिए गए हैं, चंद्रमा की संख्या दी गई है। मंगल पर दो बता रहे हैं, जो जो बृहस्पति है यहाँ पर तिरपन बता रहे हैं, यूरेनस पर यहाँ पे बावन बता रहे हैं और नेपच्यून पर तेरह बता रहे हैं। तो यहाँ पे चंद्रमा की संख्या सुमेलित नहीं है पूछा गया है। तो यहाँ पे देखिए ये भी सही है, ये भी है, बी सी डी हो जाएगा। तो यहाँ पर ए नहीं होगा, नहीं सॉरी, यहाँ पे जो जुपिटर है इनकी संख्या हो जाएगी बावन। ये इनका मैच द फॉलोइंग ठीक नहीं दिया गया है, इसको आप करेक्ट कर लीजिए व्याख्या में। ठीक है, व्याख्या देख लीजिए इसकी। जो बृहस्पति ग्रह है इस पर चंद्रमा यानी कि उपग्रह कितने हैं, बावन न होकर के कितने हैं, ट्वेंटी सेवन है। वरुण है, वरुण की जो संख्या है यहाँ पे कितनी है, चौदह है। मंगल पर चंद्रमा की संख्या कितनी हो जाएगी, यहाँ पे दो है। तो यहाँ पे कौन कौन से गलत है, तीन गलत दिए गए, एक सही है, या तो यहाँ पे एक का सही पूछा जाता है या फिर तीन गलत पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे ये इनका ऑप्शन ठीक नहीं दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए।
निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है यहाँ पे। उत्तरी ध्रुव वृत्त और उत्तरी ध्रुव के बीच क्षेत्र में बहुत ठंड होती है, ठीक है। सूर्य की किरणें हमेशा तिरछी होती हैं और कम ऊष्मा देती हैं। इसका कारण पूछा गया है और आ, क्यों ठंड होती है ये पूछा गया है, लेकिन सही से इनकी ये व्याख्या नहीं कर रहा है कि यहाँ पे उत्तरी ध्रुव में हमेशा बर्फ जमी रहती है, इसी कारण यहाँ पे ठंड होती है। तो इसलिए ए और आर दोनों सही है, लेकिन व्याख्या इनकी ठीक नहीं है, तो ऑप्शन यहाँ पे जो सही होगा वो बी हो जाएगा। ठीक है, बी को लगा लेंगे और आगे बढ़ेंगे। सूर्य पूरब में उदय होता है, कारण इसका पूछा गया है। बताइए क्या कारण है सूर्य जो पूरब में उगता है? जो पृथ्वी है पूरब से पश्चिम की ओर में चक्कर लगाती है या फिर पृथ्वी पश्चिम से पूरब की ओर में चक्कर लगाती है। तो कारण इसका यही है कि जो अपनी पृथ्वी है वो चक्कर कैसे लगाती है, पश्चिम से पूरब लगाती है। ठीक है, इसलिए कहाँ पे उदय होता है सूर्य? पूरब में उदय होता है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे। जिनकी व्याख्या जरूरी होती है उनकी मैं करती हूँ, ठीक है, बाकी के आप लोग पढ़ लीजिए। भारत में केंद्रीय सरकारी कार्यालयों के खुलने का समय पूर्वाह्न नौ बजे भारतीय मानक समय है। चंडीगढ़ के छिहत्तर डिग्री पैंतालीस डिग्री पैंतालीस मिनट पूर्वी देशांतर पर और कलकत्ता के पास में अट्ठासी डिग्री पंद्रह मिनट पूर्वी देशांतर पर क्रमशः केंद्र सरकार के कार्यालयों के खुलने का स्थानीय समय पूछा गया है। तो ये भारतीय केंद्रीय सरकारी कार्यालयों के खुलने का समय नौ बजे बताया गया है, जो भारतीय मानक समय है। चंडीगढ़ का और यहाँ पे कलकत्ता का पूछा गया है, तो इनका सही हो जाएगा समय आठ बज के सैंतीस मिनट, नौ बज के तेईस मिनट। ठीक है, इनको आप जब सॉल्व करके निकालेंगे तो यहाँ पे आप लोगों का आंसर आ जाएगा। हमने पहले से इसको सॉल्व किया हुआ है। आगे बढ़िए, दक्कन पठार अपने पश्चिमी भाग पर कौन सी भौतिक विशेषता से जुड़ा हुआ है? किससे जुड़ा हुआ है ये? सतपुड़ा श्रेणी से, विंध्यन श्रेणी से, सह्याद्री से, नीलगिरी से, किससे जुड़ा हुआ है ये? तो दक्कन का पठार है, पश्चिमी भाग में पूछ रहा है ये, तो यहाँ पे ऑप्शन जो सही होगा वो सह्याद्री हो जाएगा। सी ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, इसके बारे में भी जान लीजिए, यहाँ पे कुछ चोटियां दी गई हैं। दक्कन पठार है अपने पश्चिमी भाग पर सह्याद्री से जुड़ा हुआ है। 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा सह्याद्री को दो भागों में विभाजित करती है, उत्तरी सह्याद्री और दक्षिणी सह्याद्री। उत्तरी जो सह्याद्री है उसका सर्वोच्च शिखर कलसुबाई है, जिसकी हाइट है 1646 मीटर। दक्षिणी सह्याद्री इसका सर्वोच्च शिखर हो जाएगा कुद्रेमुख और इसकी टोटल हाइट हो जाएगी अठारह सौ बानवे मीटर। दक्कन का पठार है मध्य प्रदेश व महाराष्ट्र राज्य में मिला हुआ है और यहाँ पे ये स्थित है। और ये जो पठार है ज्वालामुखी बेसाल्ट चट्टानों से बना हुआ है। इस पठार के पूर्वी भाग को विदर्भ कहा जाता है और जो दक्कन का पठार है यहाँ पे काली मिट्टी की प्रचुरता पाई जाती है। कारण क्या है? क्योंकि यहाँ पे आग्नेय शैलें बहुत ज्यादा पाई जाती हैं, लावा की शैलें मिलेंगी आप लोगों को।
आगे बढ़िए, यहाँ पे मिलान करना है कॉलम ए को कॉलम दो से। संगमरमर, बलुआ पत्थर, कोयला और ग्रेनाइट दिया गया है। तो यहाँ पे अपन लोगों को ये सेलों को मिलाना है। तो जो संगमरमर सेल होती है, इसको ये जो हो जाएगी, ये मेटामॉर्फिक यानी कि कायांतरित सेल हो जाएगी। बलुआ पत्थर है, ये एक अवसादी सेल में आता है। और जो आपका कोयला है, कोयला जीवाश्म ईंधन में आता है। ग्रेनाइट जो है वो आग्नेय सेलों में आता है। तो यहाँ पे ऑप्शन करेक्ट होगा वो सी हो जाएगा। ठीक है, सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। इन युग्मों पर विचार करना है, बताना है कौन सा यहाँ पे सही से मिलान है। ठीक है, यहाँ पे पूछ रहा है ये तटबंध पवन की बता रहा है ये, तो तटबंध पवन से तो नहीं बनते हैं, ये बनते हैं स्थल रूप जल के द्वारा। स्टेक बनते हैं समुद्री तरंग में, ये बात बिल्कुल सही कह रहा है। छत्रक सेल जो कि वायु के द्वारा बनी हुई स्थलाकृति है, तो ये आपका नदी से नहीं बनती है, इसको भी हटा देंगे। हिमोढ़ बनते हैं हिमनद से, ठीक है, ये भी सही हो जाएगा, यानी कि आप लोगों का बी और डी करेक्ट है। बी और डी कहाँ पे देखने को मिल रहा है आप लोगों को, देखिए ये हो जाएगा यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। लद्दाख की जलवायु अत्यधिक शीतल और शुष्क है, निम्न में से कौन से कारक इसके लिए उत्तरदायी हैं? कारण इसका पूछा गया है, यहाँ का अक्षांश है या फिर उनकी ऊंचाई है, वायु दाब एवं पवन है, समुद्र से उनकी दूरी है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो सही होगा वो उनकी ऊंचाई हो जाएगी, क्योंकि लद्दाख जो है काफी ऊंचाई पर है, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़िए। ये सभी आप लोगों को आंसर मिल जाएंगे एनसीईआरटी में। ठीक है, तो आप लोग पढ़ना चाहें एनसीईआरटी तो आप हमें कमेंट कर दीजिए, आप लोगों को कंप्लीट हम आठ से दस दिन में ये भी करा देंगे। कम तापमान वाले क्षेत्रों में वायु ठंडी होती है और ठंडे क्षेत्रों में वायु जो होती है वो भारी होती है। दोनों ही सही कहा गया है इनको, ए और आर दोनों सही है और इनकी व्याख्या भी ठीक है, तो ए ऑप्शन यहाँ पे आप लोगों का ये करेक्ट हो जाएगा। आगे पढ़िए। निम्नलिखित में से कौन सा जनसंपर्क माध्यम का उदाहरण नहीं है? समाचार पत्र है, रेडियो है, सेलुलर फोन है एवं टेलीविजन है। तो जो सेलुलर फोन होता है वो जनसंपर्क का माध्यम नहीं होता है, बाकी का समाचार पत्र, रेडियो, टेलीविजन ये सभी जनसंपर्क के माध्यम हो जाएंगे। आगे पढ़िए। भूमध्य सागरीय प्रकार की वनस्पति कहाँ पे पाई जाती है? भूमध्य सागरीय वाला क्षेत्र कौन सा होगा? आप लोग देख रहे होंगे कि जो दक्षिण पूर्वी अफ्रीका वाला क्षेत्र है, यहाँ पे ये वाली वनस्पति पाई जाती है। डी ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, यहाँ पे खट्टे फलों की खेती अच्छी होती है, जैसे कि आप लोग संतरा करेंगे, नींबू करेंगे, अंगूर करेंगे, अनार वगैरह करेंगे, इन सभी की खेती यहाँ पे बहुत अच्छी होती है। आगे बढ़िए।
निम्न संसाधनों पर विचार करना है, अभ्रक, वन, प्राकृतिक गैस, मृदा, जल। और उपरोक्त में से कौन से प्राकृतिक संसाधन जो है वो नवीकरणीय संसाधन के उदाहरण हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन इनका सही हो जाएगा। नवीकरणीय संसाधनों के बारे में पूछा गया है तो यहाँ पे आप लोग लगा देंगे वन हो जाएगा। वन के बाद में यहाँ पे प्राकृतिक गैस तो नहीं होगा, मृदा हो जाएगी और साथ में जल भी हो जाएगा। ये सभी कैसे हो जाएँगे? प्राकृतिक गैस यानी कि जो नवीकरणीय संसाधन है इनके उदाहरण हो जाएँगे। तो यहाँ पे ऑप्शन जो करेक्ट होगा वो हो जाएगा यहाँ पे सी हो जाएगा, ठीक है। फ्रेंड्स आज के सेशन में अपन लोग इतना ही देखेंगे। अभी अगर हो गया तो मैं दोबारा भी डाल दूँगी क्योंकि अभी मुझे इमरजेंसी है, थोड़ा सा यहीं पे सेशन स्किप करना पड़ेगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद। सेशन कैसा लगा जरूर बताइएगा।